Welcome back to GOV news. चलिए देखते हैं कि आखिर पीएम किसान योजना की पंद्रहवीं किस्त कब तक आ सकती है और किन किन किसानों को पंद्रहवीं किस्त से वंचित रखा जा सकता है। देखिए, इससे पहले चौदहवीं किस्त तो पीएम किसान योजना की आ चुकी है, लेकिन पंद्रहवीं किस्त भी उन किसानों को ही मिल पाएगी जिनके सभी काम पूरे हो जाएंगे और जो पात्र होंगे। चलिए इस वीडियो में हम आपको बताते हैं कि आखिर पंद्रहवीं किस्त कब आ सकती है और किन किन तरह के किसानों की किस्त अटक सकती है। बता दें कि अब सरकार ने अभी पंद्रहवीं किस्त की रिलीज होने की तारीख का ऐलान तो नहीं किया है, लेकिन मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो दिवाली से पहले ये किस्त जारी की जा सकती है। अगर ऐसा होता है तो किसानों को सरकार की तरफ से ये दिवाली का तोहफा हो सकता है। चलिए अब आपको बताते हैं कि आखिर किन किसानों की पंद्रहवीं किस्त अटक सकती है। शायद आप न जानते होंगे, पर कई किसान ऐसे भी हैं जिनकी पंद्रहवीं किस्त अटक सकती है। इसके पीछे सबसे बड़ा कारण है ई के वाई सी का न होना। अगर आपने ई के वाई सी नहीं करवा रखी है तो भी आप किस्त से वंचित हो सकते हैं। दूसरे किसान ऐसे हैं जिनकी किस्त अटक सकती है जिन्होंने अब तक भू सत्यापन नहीं करवाया है। अगर आपने ये काम नहीं करवाया है तो जल्द से जल्द करवा लें, वरना आप पंद्रहवीं किस्त के लाभ से वंचित रह सकते हैं। देखिए, अब तीसरे तरह के किसान के बारे में बात करते हैं। अगर किस्त का लाभ लेना है तो आपको अपने बैंक खाते से अपने आधार कार्ड को भी लिंक करवाना जरूरी है। किसी कारण से अगर आपने ये काम नहीं करवाया है तो आपकी भी किस्त अटक सकती है, इसलिए इस काम को आप तुरंत करवा लें। देखिए, पीएम किसान योजना की किस्त छः हज़ार रुपये सालाना उसमें दिए जाते हैं और इस पैसे को दो-दो हज़ार रुपये करके तीन किस्तों में दिया जाता है।